बिसमेलार हमारे ही स्टुटेंट्स हमारी एक्सरसाइज चाह रही है सैक्षिन 40 गोरे हैं कंटूरा इंट्ग्रेशन की बात कर रहे हैं तो यहां पर क्वैश्चन 3 है चाहिए एक्सराइज कोuctर आटे में के में अकर प्रहिश्चन काता है C जो है वो जो डिफाइंड है इस दी बॉंडरी आफ दी स्केर आफ दी बर्डसेस यानि कि C इस तरह डिफाइंड है हम बॉंडरी बना लेते हैं ये क्या है? ये हमार पास रियल एकसेज है X और ये अमेजनेरी एकसेज है Y ये ओरिजन है अच्छा अब ये देखो एक पॉंड हमारे पास क्या है? ये 0 है दूसरा पॉंड ये 1 है तीसरा पॉंड ये 1 प्लस आयोटा अब ये कह लें कि ये जो पॉंड है ये 1 प्लस आयोटा है और ये पॉंड हमारे पास आयोटा आ गया ये हमें जो है वो पॉइंट्स गिवन है ये C1 है ये C2 है ये C3 और ये C4 इसका मतलब ये जो हमारे पास इंटिग्रल है पूरा कंप्लीट ये चार कंटूर्स के उपर जा है वो चार सेगमेंट्स के उपर मुझतमिल है और इसमें हमने क्या करना है C1, C2, C3, C4 इसके उपर जो है वो कल्कुलेट करके ये टोटल आएगा यानि के C1, F of Z, D, Z हमने फाइंड करना है फिर C2, F of Z, D, Z फाइंड करेंगे फिर C3, F of Z, D, Z आएगा फिर C4, F of Z, D, Z हमारे पास आजएगा अब हम सबसे पहले C1 को डिफाइन करते हैं ठीक है ये जो हमारे पास C1 है C1 ये क्या है? ये देखो ये C1 हमारे पास कव है? अब इसमें क्या है? इसके अंदर X, X वेरी हो रहा है, X की वेरियेशन क्या है? 0 से लेके 1 है और Y किसके एकल है? इसमें Y 0 है तो Z किसके एकल बनेगा? यानि कि हमारे पास जो Z होता है, Z है X प्लस आयोटा Y और फिर हम इसको आप देखें, तो Z किसके एकल आ गया? X वेरी हो रहा है, Y 0 है तो X और X की वैलियू 0 से लेके 1 जो है वो क्या हो रही है? वेरी हो रही है तो यह हमारा जो है वो पहला पहली कर्व है और यह हम इसका इंटिग्रल फाइंड का लेते हैं यानि कि इंटिग्रल इसके इंटिग्रल को I 1 कहें C 1 F of Z D Z तो यह किसके इंटिग्रल आएगा? C 1 यानि कि हमारे पास यह जो F of Z है वो है पाई E raised to power पाई Z bar और D Z है अब हम Z की value रिप्लेस करते हैं यहां पे यह C जो है वो 0 to 1 बनेगा पाई E raised to power पाई Z की जगा पे X इसका बार और D Z यानि कि Z हमारे पास X है तो D Z किसके इकल है? D Z D X के इकल है तो यह क्या आजेगा? यह D X आजेगा अच्छा अब यह क्या बन गया? 0 to 1 पाई पाई तो constant है? और E raised to power पाई X ही आजेगा क्यों? कि इसके अंदर आयोटा नहीं है इसका बार लेंगे तो यही बनेगा अब इसका integral आप जह है वो find करें students तो यह E raised to power पाई X over पाई यह बनेगा और value 0 to 1 आएंगी यह आपस में cancel E raised to power पाई 1 कीज़े और E raised to power 0 यह students क्या आगया? E raised to power पाई minus 1 यह हमारे पास I1 आगया है ठीक है? यहनि कि I1 की value किसके इकल आई है? I1 is equal to E raised to power पाई minus 1 आगया है अब हमने जह है वो students क्या करेंगे? यहां पे यह जो C2 के अलांग जो हमारे पास integral बनता है इसकी value को find करेंगे अब students हमने जह है वो C1 के अलांग जह है वो इस integral की value find की अब C2 के अलांग जह है वो find करें तो C2 किस तरह defined है? अब इस curve में देखें तो हमारे पास यहां पे यह देखें X की value 1 है X की value क्या है? 1 है X is equal to 1 और Y vary कर रहा है कहां से? 0 से लेके 1 तक Y की variation जह है वो 0 से 1 है इसका मदलब Z किसके equal बना? अब Z is equal to X plus Iota Y है तो यहां पे X की जगा पे अब हम क्या put कर देंगे value? 1 put कर देंगे X हमारे पास 1 है और Y जो है वो vary कर रहा है 0 to 1 अच्छा हमें फिर जो है यह C2 मैं अगर लिखूँ C2 F of Z DZ यह I2 integral हम कह लेते हैं इसको क्या कह लेते हैं? I2 integral अच्छा यह किसके equal आजएगा? C2 F of Z F of Z है πाई E raised to power πाई Z bar और साथ जो है वो क्या आएगा? DZ आजएगा Z हमारे पस किसके equal है? 1 plus Iota Y तो यहां से DZ किसके equal आएगा? Iota DY क्यों? कि यह 1 जो है वो constant है इसका derivative 0 हो जाएगा और Z bar किसके equal आएगा? 1 minus Iota Y के equal आजएगा तो इस तरह students I2 की जो value है वो क्या बनेगी? लिमिट है 0 से लेके 1 लिमिट क्या है? 0,2 1 है और πाई E raised to power πाई Z bar 1 minus Iota Y और DZ जो है वो Iota DY है इसमें अगर आप यह देखो तो यह 0 to 1 पाई E raised to power πाई minus Iota पाई Y और साथ जो है वो इदर Iota है इसको मैं इदर लिख लेता हूँ अच्छा अब आप यहां पर यह देखें स्टूरेंट्स के इसका जो है वो अगर हम इंटिग्रल जो है वो फाइंड करना चाहें अब स्टूरेंट्स इसको हम जो है वो मज़ीद आगे सिंपलिफाय करें तो यह क्या बनेगा? जीरो टू वन आयोटा पाई ए रेस टू पावर पाई ए रेस टू पावर माइनस आयोटा पाई वाई डी वाई आ गया अच्छा यह जो है आप यह देखें आयोटा पाई ए रेस टू पावर पाई इसको बाहर लिख लें 0 to 1 e raise to power iota pi y dy आ गया इसको हम integrate करना चाहते है तो iota pi e raise to power pi ये e raise to power ये minus में है तो e raise to power minus iota pi y over minus iota pi और limits क्या आएंगी 0 to 1 आजाएंगी अच्छा ये देखें iota pi इस iota pi से cancel हो गया तो ये क्या बन जाएगा minus e raise to power pi e raise to power minus iota pi minus e raise to power 0 ये किसके equal आजाएगा that is equal to e raise to power pi ये minus 1 आएगा open करोगे इलर एडिन्टी से ये भी minus 1 तो ये 2 ये हमारे पास जो है वो minus 1 minus 1 minus 2 हो गया तो 2 e raise to power pi ये कि i2 जो है वो क्या आजाएगा है 2 e raise to power pi के equal आजाएगा ये था हमारा जो है वो i2 अब हम जो है वो क्या करेंगे इसमें ये जो तीसरा है इसको जो हम c3 के इलांग integral को discuss करते हैं अब students हम जो है वो इसका integral c3 के इलांग जो है इसको discuss करेंगे कि c3 पहले हम c3 को define का लेते हैं अच्छा c3 अब ये देखें इस से इस तरफ आ रही है value ना तो एक तो ये है कि इसमें x की value vary कर रही है x की value कहां से लेके कहां तक vary कर रही है अगर मैं लिखूं 0 से 1 तो फिर मुझे जो z है उसको क्या लिखना होगा 1-x लिखना होगा अच्छा आप ये देखो जब आप x को 0 पुड करते हैं तो इसकी value 1 है 0 के उपर इसकी value जो है वो हमारे पास x की value जो है वो किसके equal है वो 1 के equal है ठीक है ये 1-x है तो x को आप 0 पुड करें तो इसकी value जो है वो क्या आजाती है 1 आजाती है और जैसे जैसे हम इसमें ये देख लें इदर से आपकी value जो है वो आ रही है तो x जो है हमारे पास जब 0 होगा तो इसकी value जो है वो किसके equal आएगी 1 के equal यानि कि हम 0 से 1 की तरफ आ रहे हैं तो और y जो है उसकी value किसके equal है 1 है y वैसे ही constant है उसकी value जो है वो क्या है 1 है और x की value इस तरफ से हम आ रहे हैं तो ये value हम क्या लिख लेंगे 1 माइनस x इसको जो है वो लिख लेंगे इस तरह ये curve जो है वो क्या होगी defined होगी ठीक है जी अब यहाँ पे आप क्या करोगे इसमें ये देखें f of z जो है वो किसके equal given है f of z is equal to pi e raised to power pi z bar है ये वाली value है तो z है 1 माइनस x प्लस आयोटा तो यहाँ से आपके पास जो है वो z बार किसके equal आजेगा 1 माइनस x माइनस आयोटा आजेगा अगर हमें d z की बात करनी है तो 1 का derivative 0 x का माइनस d x और ये फिर 0 हो जाएगा तो अब हम जहे है वो c3 के लिए i3 integral को जहे है वो use करें limit 0 से 1 है और function हमारा जो f of z है वो क्या है pi e raised to power pi z bar d z है यानिके 0 to 1 pi e raised to power pi z bar z bar is 1 minus x minus आयोटा 1 minus x minus आयोटा और ये जो d z है ये किसके एकल है d z is equal to minus d x minus d x है अब हमने इस integral को साल करना है i3 इसमें जो constants हैं उनको हम बाय लिखेंगे pi e raised to power pi minus pi x और ये जो जो हमार पास आजेगा e raised to power minus iota pi आजेगा और साथ क्या है minus d x है अब इनको मैं अगर अलाइदा लिखूँ तो पाई ये e raise to power pi e raise to power minus pi x e raise to power minus iota pi लिखा जाएगा minus dx अच्छा अब आप ये देखो तो e raise to power iota pi ये minus 1 के इकल होता है ये किसके इकल होता है minus 1 और ये e raise to power pi ये भी बैरा जाएगा ये कि ये आजएगा हमारे पास pi इसके जगापे e raise to power pi इसके जगापे minus 1 लिखें minus minus क्या हो जाएगा ये plus हो जाएगा 0 to 1 e raise to power minus pi x dx ये pi e raise to power pi e raise to power minus pi x over minus pi limit 0 to 1 है अब students इसको हम मजीद simplify करते हैं ये pi x pi से cancel तो ये minus e raise to power pi इसमें e raise to power minus pi minus e raise to power 0 हो जाएगा तो ये जब multiply होगा तो e raise to power pi minus pi ये 1 हो जाएगा तो minus 1 minus minus plus e raise to power 0 होता है तो e raise to power pi तो इसका answer आजएगा e raise to power pi minus 1 ये कि हमारे पास जो i3 की value है वो e raise to power pi minus 1 आगे अब हमने क्या करना है students इसी तरह हम क्या find करेंगे c4 के लिए values find करेंगे और c4 के अंदर आप ये देखो तो इसमें जो y की value है वो 1 से लेके 0 की तरफ आ रही है एक बात और दूसरा ये है कि इसमें x किसके equal है जीरो के equal है इसको हम यहां पे use करेंगे अब students हम ये curve 4 जो है इससे related integral की बात करें तो सबसे पहले हम c4 को जा है वो define कर लेते हैं c4 में अगर तो हम इस तरफ से आ रहे हैं तो इसका मदलब ये है कि अब x तो 0 है इसके उपर x जो है जो है जो है और y की value जो है वो कहां से ये 1 से जो है वो किस तरफ आ रही है 0 की तरफ आ रही है अगर मैं 0 से जो है वो 1 value लेता हूँ तो मुझे y को क्या use करना है 1 minus y यूज कर लोगा यानिके z हमारा जो है वो किसके इकल आजएगा 0 plus iota 1 minus y अब इससे क्या होगा अब आप ये देखें कि जब y को आप 0 पूट करते हैं तो इसकी value 1 आती है और 1 से फिर जो है वो क्या आएंगे हम 1 जब put करेंगे तो 0 जिरो आजएगा अच्छा अब ये हमारे पास जो है वो z है z किसके इकल है 1 minus y अईटा के इकल है यहां से dz हम find करें तो वो किसके इकल आएगा minus dy और 7 अईटा भी आएगा 1 का derivative 0 y का जो है वो क्या जेगा dy और 7 ये अईटा अगे ये क्या है ये dz है ये हमारे पास क्या है dz है अब आपने जो है वो c4 कर्फ को यूज करना है यानि के c4 के लिए f of z dz की हम बात करते हैं ये क्या बना ये हमारे पास value आएगी 0 से लेके 1 और f of z pi e raised to power pi z bar z क्या है हमारे पास 1 minus y आईटा है इसका बार आजेगा और dz है minus आईटा dy अब हम इस integral को जह है वो क्या करना चाहरे है साल करना चाहरे है इसमें यहां पर ये देखें students के ये 0 to 1 pi e raised to power pi और ये आईटा minus आईटा में चेंज होगा तो ये 1 minus y minus 1 आजेगा और साथ minus आईटा dy है यानि ये 0 to 1 ये minus से multiply कर देए तो e raised to power minus pi और minus minus plus और साथ जहना वो क्या आजेगा pi y आजेगा ठीक है जी और साथ क्या है minus आईटा dy है ये integral क्या बना ये हमारे पास integral आगया 0 to 1 minus pi आईटा minus pi या आईटा पाई e raised to power minus pi e raised to power pi y dy अच्छा ये बी constant है इसको भी integral से बाई लिखते है minus आईटा पाई e raised to power minus pi 0 to 1 e raised to power pi y dy ये integral क्या आजेगा ये हमारे पास जो इसकी value है अच्छा अब यहां पर हम ये देखते हैं कि ये ये जो आईटा है ये minus 1 नहीं minus आईटा में change हुआ है ये थोड़ सी mistake हुई इसको correct कर लें ये किस में change हुआ है minus आईटा में change हुआ है तो ये minus pi आईटा आएगा और इदर भी जह है वो साथ क्या आजेगा आईटा आजेगा और minus pi आईटा और ये minus pi आईटा फिर किसके equal हो जाएगा ये minus 1 के equal आजेगा और इसके साथ आईटा आजेगा यानिके i4 अब हमारे पास है इसकी जगा पे आप minus 1 लिके माइनस माइनस प्लस होजएगा तो यह आयोटा पाई आ गया और इसका इंटिग्रल क्या हैगा E raise to power आयोटा पाई वाई over आयोटा पाई और यह 0 to 1 है आयोटा पाई इसे cancel E raise to power आयोटा पाई माइनस E raise to power 0 यह माइनस 1 माइनस वन तो यह किसके एकल आजएगा माइनस टू के इसका मदलब यह हुआ कि इस सारे का जो इंटिग्रल है C4 से रिलेटेड यह क्या आगया है यह माइनस टू आगया तो I4 जह है वो that is equal to माइनस टू अब हमने क्या करना है इन तमाम इंटिग्रल्स की वैल्यूस को इदर रिप्लेस करके इनको एड़ कर लेंगे तो यह हमारे पास जा है वो इसका अंसर है और यह वाली वैल्यूस क्या आई है हमारे पास that is equal to I1 आया है E raise to power pi minus 1 यह आया है 2 E raise to power pi यह आया है E raise to power pi minus 1 ठीक है जी और यह आया है minus 2 E raise to power pi यह है minus 1 अच्छा अब यह देखें इन सारों को जह है वो एड़ करें तो यह pi 2 pi यह कितने बन जाते हैं that is 4 pi minus minus 1 minus 1 minus minus 4 4 E raise to power pi 4 इसमें से मैं अगर कामल ले लूँ तो E raise to power pi minus 1 यह इसका जो है वो आंसर है और यही स्टूडेंट समने जो है वो क्या करना था इसमें फाइंड करना था यह था हमारा question number 3 इसके बाद next वीडियो के अंदर हम question number 4 को डिसकस करेंगे अपना ख्यार रखें अलाँ हाफिज